हे दोस्तों, Sreeparna Sree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो video है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट video है, एकदम आग लगा देने वाला video है, क्योंकि आज मैं आपको ऐसे तीन काम बताऊंगी जिससे कि आप ignore करने वाले का अकल ठिकाने में ला सकते हो। मतलब कि अगर आपके पार्टनर आपको ignore कर रहे हैं, ज़्यादा भाव खा रहे हैं, तो आपको ऐसा तीन काम क्या करना होगा जिससे कि आपको ignore करने वाला आपके पैरों पे गिर के माफ़ी मांगे और ignore करने के लिए पश्चाताप करे और कभी भी वो आपको ignore करने का हिम्मत तक ना करे। तो सोच ही सकते हो कि कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट और पावरफुल video है, तो लास्ट तक ज़रूर वॉच कर लेना। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर कोई आपको ignore कर रहा है तो ऐसा आप क्या कर सकते हो जिससे कि वो गिड़गिड़ाए, रोए, पछताए, यहाँ तक कि आपके पैरों में गिर के भी माफ़ी मांगे। दोस्तों पहला जो पॉइंट है इसको ध्यान से समझ लीजिए, ठीक है। वैसे तो हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से समझ लीजिए। पहला जो पॉइंट है दोस्तों ये है, ignore करने वाला इसी वजह से ignore करते हैं क्योंकि आप उनको उनकी औकात से ज़्यादा भाव दे देते हो। देखिए हर किसी का एक औकात होता है। एक कहावत तो आपने सुने ही होंगे कि अगर कुत्तों को ज़्यादा, अ, सर पे चढ़ाओ ना तो वो सर पे ही चढ़े रहते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अगर आपके पार्टनर कुछ भी डिज़र्व करता है उसकी औकात के अनुसार, देखिए अब सबकी औकात होती है, औकात को सुनते ही एकदम गलत मीनिंग मत पकड़ लेना, सबकी एक औकात होता है। तो उनकी जो भी औकात है, मतलब वो जो भी प्यार रेस्पेक्ट आपसे डिज़र्व करते हैं तो उससे आप बहुत ज़्यादा उनको दे देते हो और इसलिए वो समझते हैं कि हम क्या ना क्या हो गया, हम बड़ा तीस मार खा हो गए कि सामने वाला मुझे अपनी औकात से ज़्यादा ही रेस्पेक्ट एंड प्यार दे रहे हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप किसी को भी उसके औकात से ज़्यादा प्यार रेस्पेक्ट ये सब दोगे तो वो खुद को एकदम कुछ ना कुछ ऐसा समझ लेगा जिसके बदौलत वो आपको ignore डेफिनेटली करेगा। तो आपको क्या करना चाहिए, हर किसी के औकात के अनुसार ही उसको प्यार या सम्मान दिया करो, ठीक है। हर किसी के औकात समझना ज़रूरी है, चाहे वो आपके पार्टनर हो, आपके हस्बैंड हो, वाइफ हो, Girlfriend हो, बॉयफ्रेंड हो, आपके फैमिली हो, फ्रेंड हो, कोई भी हो, उसका एक औकात होता है, ठीक है। और उस औकात से ज़्यादा अगर आप कभी भी उसको प्यार दोगे जो कि वो डिज़र्व नहीं करता है तो ज़रूर वो ignore करेगा, भाव खाएगा। तो आज से ही किसी को भी उसके औकात से ज़्यादा प्यार और रेस्पेक्ट देना बंद कर दो, ठीक है। दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं। दूसरा क्या पॉइंट है जिससे कि ignore करने वाला आपके पास आके माफ़ी मांगेंगे, रोएंगे, गिड़गिड़ाएंगे। तो दूसरा जो पॉइंट है दोस्तों ये है, आप जिसको प्यार करते हो और जो आपको बदले में इग्नोरेंस दे रहा है, जो भाव दिखा रहा है, ignore कर रहा है, तो उसको अपनी तरफ से दिए गई सारे सुविधाएँ बंद कर दो। मतलब कि मान लो आप उनको किसी भी तरह का सुविधा दे रहे हो, मान लो आपकी वाइफ आपको ignore कर रही है, लेकिन आप एज ए हस्बैंड उसको सब कुछ उपलब्ध करवा रहे हो, जैसे कि उनको पैसा दे रहे हो, उनको साड़ी ला के दे रहे हो, उनको घुमाने ले जा रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, लेकिन बावजूद वो आपको ignore कर रही है। तो यहाँ पे क्या करना चाहिए, एक तो उसकी औकात के हिसाब से ही उसको प्यार दो, चाहे ये हस्बैंड हो वाइफ हो, सबके बारे में मैं बता रही हूँ, इन जनरल बता रही हूँ सबके बारे में। एक तो उसका औकात के हिसाब से प्यार दो, दूसरा क्या है, आपसे जो जो सुविधाएँ वो पा रही है, ठीक है, सब कुछ तुरंत कट कर दो, बंद कर दो, कोई भी सुविधाएँ देने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग क्या सोचते हो, चलो सामने वाला ignore कर रहे हैं, हम अपना कर्तव्य ध्यान से करें, हम तो उसके लिए कभी बुरा नहीं सोचते हैं, हम तो उसके लिए हमेशा अच्छा ही सोचते हैं। तो इस तरह की आप सोच रखते हो और आप सारी सुविधाएँ कंटिन्यूअसली उनको उपलब्ध करवाते रहते हो। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे ये बात है, मानती हूँ कि आप हेल्पिंग नेचर के हो, आपके लिए कुछ मायने नहीं रखता है कि सामने वाला आपको कुछ रिटर्न में दे या ना दे, आप हमेशा उनको देने के लिए राज़ी रहते हो, रेडी रहते हो। लेकिन आप एक बात हमेशा याद रखना, अगर आप उन अगर आप उनको अपनी वैल्यू नहीं समझाओगे तो आप उनके लिए चाहे जान भी दे दो, उनको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो वैल्यू आप कैसे समझा सकते हो? अभी मान लो आप श्वास ले रहे हो तो श्वास की कोई वैल्यू आपके पास नहीं है। आप कभी बैठ के सोचते हो कि श्वास हमारे लिए कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है? कभी बैठ के देखने की कोशिश करते हो कि श्वास हम कैसे लेते हैं, कैसे बाहर आ रहा है? कभी भी नहीं। लेकिन अभी आप अपनी नाक और अपने मुंह को थोड़ी देर बंद करके देख लो, आपको पता चल जाएगा कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हमारा श्वास ही है, जिसको हम भूले बैठे हैं, जिसके तरफ हम ध्यान ही नहीं देते हैं। तो दोस्तों ये तो सही बात है कि श्वास हमें कभी भी ये महसूस नहीं करवाते हैं उसकी इम्पोर्टेंस, लेकिन दोस्तों जब तक हम श्वास बंद करके नहीं देखेंगे तब तक हम उसकी वैल्यू नहीं समझ पाएंगे। सेम वे में जब तक आप उसको अपनी जो सुविधाएं देते आ रहे हो, दे रहे हो, इसको बंद नहीं करोगे तब तक वो आपसे की आपसे पाई हुई सुविधाएं या फिर आपकी वैल्यू कभी भी नहीं समझ पाएंगे। तो आज ही आप ये करो, उसको आप जो जो सुविधाएं देते थे सब कुछ कट कर दो, सब कुछ बंद कर दो। फिर देखना कैसे रोते गिड़गिड़ाते आपके पास आके माफ़ी मांगे कि मुझसे गलती हो गई, मैं ज़िंदगी में कभी आपको ignore नहीं करूँगी या फिर नहीं करूँगा। चलिए थर्ड पॉइंट को समझ लेते हैं, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है और ये क्या है दोस्तों, आप लोग क्या करते हो, पार्टनर को ना हमेशा आप फर्स्ट प्रायोरिटी देते हो। ये आपकी ज़िंदगी में की हुई सबसे बड़ी गलतियों में से एक गलती है कि जैसे ही पार्टनर आपके लाइफ में एंट्री करते हैं वैसे आप सोचते हो मुझे भगवान मिल गया, मुझे एकदम परमात्मा मिल गया, और आप उनके साथ उस तरह से ट्रीट करते हो। मतलब बाकी दुनिया जहन्नुम में जाए, मेरा पार्टनर खुश रहना चाहिए, बाकी दुनिया कहीं पे भी जाए, मरे या जिए, उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है, बस मेरा पार्टनर खुश रहना चाहिए। ये जो आपके मन की भाव है ना, तो इसी वजह से आप क्या करते हो, अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारते हो और सामने वाला आपको ignore करने का जो है ना बहुत ही बेहतरीन मौका पा लेते हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको कभी भी कभी भी ध्यान से सुन लीजिए, आपको कभी भी सामने वाले को इतना ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं देना चाहिए कि आप अपने family, friends, passion, hobby, career, future सबको दांव पे लगा दो। तो आपको ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। अगर आपके लाइफ में पार्टनर आए हैं, अगर आप शुरुआत में ज़्यादा उनको जो है ना इम्पोर्टेंस वगैरह देना चाहते हो तो आप उनको 40% दो, कम से कम 60% अपने जो है ना फैमिली, फ्रेंड्स सबके लिए रखो, अपने पैशन, हॉबी, करियर, फ्यूचर, अपने प्रोफेशन सबके लिए आप 60% रखो। और जैसे धीरे धीरे time बीतता जाएगा ना, आप उस रेशियो को कम करके पार्टनर को 20 या 30% ही आप उनको इम्पोर्टेंस दो, प्यार दो, और बाकी के सारे time सारे परसेंटेज जो है अपने फ्यूचर में लगाओ, करियर में लगाओ, फैमिली, फ्रेंड्स सब में लगाओ, इससे आपका भला ही होगा। वैसे मेरे video देख के जो भी इसका अमल किए हैं उनका भला ही होता है। तो अगर आप ये चीज़ करोगे तो क्या होगा, हमेशा पार्टनर के इंटरेस्ट आपके ऊपर बना रहेगा, कभी भी ignore करने का जो है ना साहस तक नहीं करेंगे। और हमेशा अगर वो ignore कर भी चुके हैं ना तो वो खुद वापस आके आपके पैरों में गिर के माफ़ी भी मांगेंगे। तो ये जो तीन पॉइंट मैं बताई इसको ज़रूर अपने love लाइफ में अप्लाई करना अगर आपके पार्टनर को ignore कर रहे हैं तो। तो video को लाइक शेयर बहुत ज़्यादा कर दो ताकि बाकियों को भी हेल्प मिल जाए। ऐसे videos रेगुलरली चाहते हो तो Sreeparna Sree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबाना ना भूलना। और अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन के थ्रू आप मुझसे डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।